आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि कैसे लियाम और उसकी पत्नी ने New York के इस छोटे से तिकोने कोने के कमरे को एक शांदार और पूरी तरह से कार्यात्मक घर में बदल दिया. चलिए शुरू करते हैं. लियाम और उसकी पत्नी ने New York में कड़ी महंत करके एक मिलियन डॉलर बचाएं और इस छोटे से तिकोने कमरे को खरीद लिया, जो सिर्फ चार वर्ग मीटर का है. ये इतना छोटा है कि इसमें सिर्फ उसकी दादी का ताबूत ही आ सकता है. लियाम ने कच्रे के धेर से कुछ इंतें और लकडी के तखते ढूंड कर एक साधारन बेड बना लिया, लेकिन उस पर सोने से हर रोज पीठ दर्द होता था. तो उसकी पत्नी ने ठान लिया कि अब कुछ नया करना पड़ेगा. सबसे पहले, उसने पुराने खिडकियों को हटाया और गैलवनाइस्ट स्क्वाइर स्टील से एक फ्रेम वेल्ड किया. इसे बाहर की तरफ बढ़ाया ताकि अतिरिक्त जगह मिल सके. फ्रेम को वेल्डिंग से मजबूत किया और अपनी आंटी से उधार लिये गए एक्सपेंशन स्क्रू का इस्तिमाल करके इसे दीवार पर मजबूती से फिक्स कर दिया. फ्रेम को इको फ्रेंडली वुड वेनियर से कवर किया, जो 10,000 साल तक तिकाओ रहेगा. अंदर, बड़े सूटकेस और सीजन के बाहर के रजाई गद्दे को स्टोर किया और बाहर एक बड़ा ड्रॉयर बनाया जिसमें कपल के इंटिमिट कपड़े रखे जा सके. फिर, नए खिड़कियों को इंस्टॉल किया और कोने में एक बड़ा वार्डरोब बनाया. बाहिं तरफ, कपल के कपड़े और पत्नी की चीजों के लिए एक छोटा सा गुप्थ कमपार्टमेंट बनाया. उपर, पत्नी की घरेलू चीजे रखी गए. बैड के अंत में, एक वाल कैबिनेट इंस्टॉल किया जिसमें सारी किताबें और नीचे एक बड़ा ड्रॉयर जिसमें कपल की सारी उपलब्धियां स्टॉर की जा सके. काउंटर टॉप को वर्क स्पेस और डाइनिंग टेबल के रूप में इस्तिमाल किया. बैड पर एक गद्दा लगाया और सुरक्षा के लिए विंडो सीट पैट्स इंस्टॉल किये. अब, रसोई के एक कोने को सुरक्षित करके नीचे वाशिंग इंस्टॉक्शन्स एंबेड की. दिवार के खिलाफ एक कैबिनिट बनाया जिसमें सारे किचन आइटम स्टोर किये जा सकें और उपर एक इलेक्ट्रोनिक स्टोव रखा. यही वह जगह है जहां लियाम अपनी पाक कला का प्रदर्शन करता है. बाथरूम एरिया को पांच सेंटीमीटर नीचे करके एक कोने में मार्बल काउंटर टॉप के साथ एक बिल्ट इन सिंक लगाया. पत्नी के लिए एक स्मार्ट मिरर जोड़ा. कोनों में टाइल्स एंबेड की ताकि रोज मर्रा के टॉयलिट्रीज रखे जा सकें. एक अन्य दिवार पर एक सस्पिंडेट स्मार्ट टॉयलिट इन्स्टॉल किया ताकि लियाम घर छोड़े बिना ही अपने बहतरीन पलों का आनंद ले सके. इसके बगल में एक शावर हेड लगाया. दिवारों को मार्बल से कवर किया और एक दर्वाजा इंस्टॉल किया ताकि एक प्राइवेट स्पेस बनाया जा सके. अब यह छोटा सा कमरा एक पूरी तरह से कार्यात्मक घर में बदल गया है. तो दोस्तों, ये थी लियाम और उसकी पत्नी की शांदार जुगाडु जादुगरी. अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो, तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूले. अगले वीडियो में मिलते हैं. इस वीडियो में लियाम और उसकी पत्नी की अनोखी जुगाडु गिरी आपको हंसी और फ्रेरना दोनों देगी, और बताएगी कि छोटी सी जगह में भी बड़े सपने कैसे साकार हो सकते हैं.